भारत में आखिरकार अंबाला एर बेस पर पांच राफिल ने आगमन करते हुए गर्जना करने के साथ वाटर कैनन के साथ ये राफिल को सल्यूट किया गया चीन और पाकिस्तान के नापक इरादों को भारतियो वायु दलद्वारा अब निशान मिटा देगा करीबन 2100 किलो मीटर की प्रती गंटे की रफटार से जो जेट वीमान 6 मिनिट में पाकिस्तान और 9 मिनिट में चीन तक पहुँच सके तब ऐसे महाशक्तिवान राफिल वीमानों ने आज भारत में लेंडिंग किया भारत ने एक और नई शक्ती हासिल की है जिसका आज देश में जश्न मनाया जा रहा है फ्रांस में पाए गए वैसे 36 आदूनिक राफिल वीमानों में से 5 वीमान आज करीबन 7000 किलो मीटर की दूरी काटकर दोपेर को अमबाला के एर बेस पर आ पहुँचे थे वायुदल के अध्यक्स एर चीफ मार्शल आरके एस बदोरिया सहित वेश्टन एर कमांडर सहित के अधिकारियों ने स्वागत किया था अमबाला एर बेस पर 70 वी गोल्डन एरो स्कॉर्डन राफिल की पहली स्कॉर्डन होगी 22 साल के बाद भारत को 5 नए राफिल फाइटर जैट मिले है जो इससे पहले 1977 में भारत ने रशिया के पास सुखोई की प्राक्ती की थी जो ये फाइटर जैट के साथ भारत को एक नई उर्जा और शक्ती प्राक्त हुई है जहां अब ये जाना जाएगा की शक्ती धारन ये वीमान दुनिया में सिर्फ ऐसा फाइटर एर्रकाफ्ट है जो 55,000 की फुट की उचाई से दुश्मन को नश्ट करने की शक्ती धारित है और सबसे एहम बात ये है कि ये शक्ती पाकिस्तान और चीन दोनों देश के पास नहीं है भारत में पांच राफिल वीमान के आज आगमन के साथ एक नई उर्जा का संचार हुआ है एक रिजड़कर थी एक प्लीज के थी हैं। खीज ये जुब अच ए जàoी के वीज़ प्लेट बाцип फीन ई tummy लाय चाहिश norm के बादाव का ये चाहत ले प्यार में पांच आपाल के घवरे जुनष एका लिज़कर घ्ट ऱ्सक पर् evidence कि एक्तरवimi कर aligned मेंनेग dużo के चैथरी ऊप boyarta इसक narrow में जाओ अानल पीफ कि अँटने एक किपने थानी तोग्र फिली दो अंप प्राइब कर दो दिली एक टूंग्या थे एर हम जयोच इनीजा कीछ दो लाओगर को चीज देखू रेमारकर बिष्ड़ में डड़ झाल थाक का ठाफिड रेवी ते सीम्याप है प्रफ्षानलाज पूर्ड प्रेव प्रेवाई प्रेवा का इंड अभान के देवारे बेडावा पूस्वा पूस पर रूड श्रम पूस्वा को इंडिसे प्रशप आदेट जू थांड पारेव it's there a smooth flight on the way and a great service to the cause of India's defense and security they play a very important role in that yeah so we look forward to seeing their inductionijana